Punjab के मुख्यमंत्री captain amarinder singh और कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू के बीच लड़ाई की बात किसी से छुपी नहीं है। तो वहीं इसी बीच अब अमरिंदर सिंह सूबे के बड़े और विरोधी नेता sukhbir singh badal से पंगा लेने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। दरअसल लोकसभा चुनावों के बाद सूबे की जलालाबाद सीट खाली हुई है। अब इसी सीट पर उपचुनाव होने वाले हैं। पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह इस सीट को जीतने की तैयारी कर रहे हैं। उनकी पूरी कोशिश है कि इस सीट पर कांग्रेस को सफलता दिलाई जाए। कहा जा रहा है कि अमरिंदर सिंह ने इस सीट को अपनी नाक का प्रश्न बना लिया है और वो किसी भी कीमत पर इस सीट को शिरोमणि अकाली दल से छीनना चाहते हैं। बताते चले आपको कि sukhbir singh badal इस सीट से लोकसभा पहुंचे हैं और ऐसे में अब इस सीट पर उपचुनाव हो सकते हैं आने वाले वक्त में। तो वहीं कहा जा रहा है कि भुलत, मानसा और फगवाड़ा सीटों से टिकट के लिए भी कांग्रेस नेताओं में होड़ मची हुई है। इन सीटों पर कांग्रेस का कब्जा नहीं था। खैर, अमरिंदर सिंह के पास बहुत बड़ी चुनौती है कि वो जलालाबाद सीट के अलावा बाकी सीटों पर होने वाले उपचुनावों में कांग्रेस को जीत दिलाएं और ऐसे में ये सफलता और भी ज्यादा जरूरी है जब पार्टी में कांग्रेस अध्यक्ष पद को लेकर रार चल रही है। SPN9 news room की रिपोर्ट।